विभाजन के कारणों में छठवां कारण, सिंडिकेट पर दक्षिण पंथियों के साथ गुप्त समझौते का आरोप लगना। आखिर ये मैंने आपको जैसा पहले बताया कि कांग्रेस के अंदर इस बात को लेकर काफ़ी मंथन हो रहा था कि कांग्रेस को दक्षिणपंथियों के साथ जुड़ना चाहिए या वामपंथियों के साथ। कांग्रेस ने जब राष्ट्रपति के लिए नीलम संजीव रेड्डी का नाम घोषित किया और उन्होंने आधिकारिक स्तर पर कांग्रेस का उम्मीदवार बनाया तो कार्यवाहक राष्ट्रपति वी वी गिरी उन्होंने राष्ट्रपति चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी। सिंडिकेट को ऐसा लगा कि राष्ट्रपति के वी वी गिरी ने इंदिरा गांधी के कहने पर यह घोषणा की है, जबकि इंदिरा गांधी ने ऐसे किसी भी घटनाक्रम से अपने आप को अलग बताया। लेकिन सिंडिकेट को ऐसा लगने लगा था, उसको आभास हो गया था कि राष्ट्रपति चुनाव में कांग्रेस के आधिकारिक उम्मीदवार के लिए अब राह आसान नहीं होगी। अब दिक्कतें सामने आ गई। इसलिए निजलिंगप्पा ने राष्ट्रपति चुनाव के मुद्दे पर पर्याप्त समर्थन हासिल करने के लिए जनसंघ और स्वतंत्र पार्टी जैसे विरोधी दलों से बात करना शुरू कर दिया। ये जो शंकास्पद स्थिति में सिंडिकेट के द्वारा विरोधी दलों से जो बातचीत की जाती है, इसे कांग्रेस का तत्, तत्, उस समय का युवा तुर्क और श्रीमती इंदिरा गांधी ये इसे एक सामान्यतः नहीं लेता, सामान्य रूप में नहीं लेता और उन पर आरोप लगाता है कि सिंडिकेट ने दक्षिणपंथियों के साथ समझौता किया है, गुप्त समझौते की ओर बढ़ रहा है। ऐसी अफवाह उड़ी, ऐसी चर्चा उड़ी कि इन दलों के साथ सिंडिकेट ने मिलके जो समझौता किया है उसके तहत उसने अनुरोध किया है कि यदि आप नीलम संजीव रेड्डी के लिए प्रथम प्राथमिकता वोट नहीं डाल सकते तो दूसरी प्राथमिकता पर डालें। ये जो चुनावी प्रक्रिया है, प्रथम प्राथमिकता, द्वितीय प्राथमिकता, ये संविधान के अंतर्गत आप राजनीति विज्ञान में पढ़ेंगे या पढ़ चुके होंगे। अभी आपको इतना जानना है कि प्राथमिकताओं के आधार पर एक बातचीत होती है और कहा जाता है यदि प्रथम फ़र्स्ट प्रेफरेंस यदि नहीं देते तो सेकंड प्रेफरेंस में नीलम संजीव रेड्डी को डालें। इस पर जगजीवन राम, फखरुद्दीन अली अहमद, उन्होंने बाकायदा निजलिंगप्पा से ये पूछा कि किस आधार पर दलों से आपने बातचीत की है, आपको किसने इन दलों से जो दक्षिणपंथी थे इनसे बात करने के लिए आपको किसने अधिकृत किया?
और ऐसा करते हुए, ऐसा बातचीत, ऐसा करते हुए इन नेताओं ने सिंडिकेट पर दक्षिणपंथियों के साथ गुप्त समझौता करने का आरोप लगाया, जिससे वातावरण कांग्रेस के अंदर का और ख़राब होता है और उसके बाद झगड़ा बढ़ जाता है। अब हम थोड़ा वी वी गिरी के बारे में जान लें, जो अंततः राष्ट्रपति के उस चुनाव में विजयी होते हैं, जिसको लेकर कांग्रेस दो फाड़ हो गई, विभाजन हो गया। वीवी गिरी का जन्म अठारह सौ चौरानवे और मृत्यु 1980 में होती है। 1969 से 74 तक वो भारत के राष्ट्रपति बनते हैं। इस नाटकीय परिस्थितियों में उनका उनकी उम्मीदवारी होती है और नाटकीय परिस्थितियों में ही उनका चुनाव होता है। वे भारत के राष्ट्रपति बनते हैं 69 से 74। इससे पूर्व कांग्रेस के नेता थे और आंध्र प्रदेश से के रहने वाले और वहाँ के मजदूर नेता के रूप में जाने जाते थे। श्रीलंका, सिलोन, वहाँ पे भारत के उच्चायुक्त भी थे, केंद्रीय मंत्रिमंडल में श्रम मंत्री रहे, उत्तर प्रदेश, केरल और कर्नाटक के राज्यपाल रहे और फिर 1967 से 69 तक उपराष्ट्रपति रहे। राष्ट्रपति जाकिर हुसैन के निधन के बाद कार्यकारी राष्ट्रपति बनते हैं। कार्यकारी राष्ट्रपति तब तक के लिए जब तक कि एक नियमित राष्ट्रपति का चुनाव नहीं होता, और नियमित राष्ट्रपति बनने के लिए ये अचानक अपनी दावेदारी रखते हैं, जिसको लेकर सिंडिकेट भौचक्का हो जाता है और संभवतः दक्षिणपंथियों की ओर मुड़ता है। कार्यकारी राष्ट्रपति उसके बाद इस्तीफा देते हैं और राष्ट्रपति चुनाव में एक स्वतंत्र प्रत्याशी के रूप में खड़े होते हैं। इसीलिए शंका की जाती है कि क्या इन्हें इंदिरा गांधी की ओर से इशारा मिला था खड़े होने के लिए। यद्यपि इंदिरा गांधी इस बात से नकारती हैं, लेकिन कुछ ऐतिहासिक घटनाक्रम इस ओर इशारा करता है कि संभवतः वी वी गिरी ने किसी के आह्वान पर राष्ट्रपति पद से, कार्यवाहक राष्ट्रपति के पद से इस्तीफा दिया था और चुनाव में एक स्वतंत्र प्रत्याशी के रूप में खड़े हुए थे। राष्ट्रपति के चुनाव में इंदिरा गांधी के समर्थन से वो विजयी होते हैं और सिंडिकेट जो है जिसमें कांग्रेस ओ के लोग भी शामिल हैं, संगठन, ऑर्गेनाइजेशन, कांग्रेस ओ, वे लोग सब अब एक तरीके से कांग्रेस की बैक सीट में आ जाते हैं, जिसका अभी तक कांग्रेस के अंदर वर्चस्व था। अब वह अपना वर्चस्व खो बैठता है और युवा तर्क के लोग इंदिरा गांधी और उनके मंत्रिमंडल के साथ अब कांग्रेस को एक नई दिशा देते हैं। मोरारजी देसाई भी इसी तार, इसी दौरान वित्त मंत्री पद से उन्हें हटाने की बात होती है, वो इस्तीफा देते हैं और राष्ट्रीयकरण की घोषणा होती है। एक और जहाँ कांग्रेस के एक धड़े पर यह आरोप लग रहा था कि वह दक्षिण पंथियों के साथ कुछ गुप्त समझौते का प्रयास कर रहा है और संभवतः बातचीत चल रही है, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस का जो दूसरा धड़ था उस पर भी कुछ आरोप लगे, लांछन हुए लगे। इस आरोप प्रत्यारोप के दौर में निश्चित रूप से तनाव, अविश्वास और कलह बढ़ती गई। इंदिरा गांधी का जो गुट था वो कुछ साम्यवादी विचारधाराओं को तो था ही, और इंदिरा गांधी का झुकाव भी उस युवा तुर्क की ओर ज़्यादा था, बनाम बजाय संगठन के उन वरिष्ठ बुजुर्ग लोगों की ओर जिन्हें हम सिंडिकेट कहते हैं। तो सातवां कारण विभाजन का यदि हम बात करें तो वो बनता है इंदिरा गांधी पर साम्यवादियों का साथ देने का आरोप। ये आरोप प्रत्यारोप का ही दौर था। तो दूसरे गुट ने उन पर यह आरोप लगाया कि वे साम्यवादियों के साथ हैं। जिस तरह जगजीवन राम और फखरुद्दीन अली अहमद, इन लोगों ने सिंडिकेट पर आरोप लगाया दक्षिण पंथियों के साथ गुप्त समझौता करने का राष्ट्रपति चुनाव के मुद्दे पर, वहीं सिंडिकेट ने कहा कि कांग्रेस में वामपंथ को बढ़ावा मिल रहा है, कांग्रेस वामपंथ विचारधारा की ओर ज़्यादा झुकाव दे रही है। इस विषय पर सिंडिकेट और इंदिरा गांधी के समर्थकों के बीच विवाद बहुत गहरा जाता है। वामपंथी जो विचारधारा से जुड़े हुए लोग थे, ऐसा नहीं कि वे सोवियत संघ से प्रभावित थे या सोवियत संघ की वामपंथी विचारधारा से प्रभावित थे, बल्कि ये लोग परंपरावादियों से अलग सोच रखते थे और सोच में थोड़ा आगे थे। इसलिए परंपरावादी जो सिंडिकेट ग्रुप था, उनका ये आरोप वामपंथी होने का लगातार चलता रहा, लगता रहा और परिणाम के संकट गहराता ही चला जा रहा।
इस घटनाक्रम में आठवां बिंदु, सिंडिकेट द्वारा श्रीमती इंदिरा गांधी को पद से हटाने का प्रयास। अब जब बात बनती नहीं है और बात बहुत बिगड़ती जाती है, गहराई, गहरी खाई बढ़ती चौड़ी होती चली जाती है तो अंत में सिंडिकेट प्रयास करता है कि किसी तरह से इंदिरा गांधी को, जिसने उन्हें एक एक पॉन के रूप में, एक प्यादे के रूप में प्रधानमंत्री पद पर बैठाया था और जो अब स्वयं स्वतंत्र अस्तित्व बनाने का प्रयास कर रही हैं, उन्हें पद से हटाने का ये उचित समय है। ऐसा सिंडिकेट का सोचना था। कांग्रेस के आधिकारिक उम्मीदवार की हार होती है 1969 में, नीलम संजीव रेड्डी, और उसके बाद सिंडिकेट मन बना लेता है कि कम से कम इंदिरा गांधी को पदच्युत किया जाए, ऐसा, ऐसी पृष्ठभूमि बनाई जाए जिससे इंदिरा गांधी विवश हो जाएँ इस पद से इस्तीफा देने के लिए। और उसके लिए उन्होंने प्रयास किया, सिंडिकेट ने काफ़ी प्रयास किया, परंतु इसके विरोध में 60 से अधिक कांग्रेसी सदस्यों ने निजलिंगप्पा के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने की बात कर दी। 60 से ज़्यादा लोगों ने सिंडिकेट के इस प्रयास के विरोध का जो नेतृत्व कर रहे थे निजलिंगप्पा, उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव कांग्रेस पार्टी के अंदर ही लाने की बात कही। 23 अगस्त 1969 को जो कांग्रेस की संसदीय बोर्ड की बैठक होती है, उसमें अधिकांश सदस्यों ने इंदिरा गांधी का पक्ष लिया और इस प्रकार सिंडिकेट की यहाँ पर भी एक तरीके से हार होती है, पराजय होती है। मामला कितना गहरा गया, दोनों के बीच कितनी दूरियाँ बढ़ गईं। निश्चित था एक दिन इस सब घटनाक्रम की परिणति विभाजन के रूप में होनी थी। केवल समय की बात थी, कब होगा ये घट, विभाजन कब होगा, बस यही देखने वाली बात थी। विभाजन होना तय था, ये अब सबको लगभग स्पष्ट हो चुका था। कांग्रेस की कला, अंदरूनी कला इन सब घटनाओं के कारण इतनी बढ़ गई कि नवंबर 1969 में कांग्रेस के दो धड़ बट जाते हैं, दो टुकड़ों में बढ़ जाती है, एक संगठन कांग्रेस, दूसरा इंदिरा कांग्रेस। संगठन कांग्रेस को कांग्रेस ओ भी कहा जाने लगा, ओ से तात्पर्य है ऑर्गेनाइजेशन, और दूसरा कांग्रेस इंदिरा कांग्रेस कहलाया। इन दोनों को एक तरीके से यह भी कहा जाने लगा कि पुरानी कांग्रेस और नई कांग्रेस। पुरानी कांग्रेस मतलब संगठन और नई कांग्रेस मतलब इंदिरा कांग्रेस। तो इस प्रकार ये नए नाम इनको दिए जाने लगे। यदि 1947 में मात्र एक राष्ट्रीय स्तर की पार्टी थी और बाद में नए नए दलों का उदय हुआ, जिसका ज़िक्र हमने शैशवावस्था काल के संदर्भ में किया है। तो थोड़ा सा आपको इसमें अपडेट होना ज़रूरी है कि चुनाव आयोग, जिसके मातहत ये सब चुनावों की ज़िम्मेदारी होती है, उसने वर्तमान में आठ पार्टियों को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया है, आठ को। और करीब करीब चौवन राजनीतिक दलों को राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा मिला हुआ। राष्ट्रीय पार्टियाँ और राज्य स्तरीय पार्टियाँ। वहीं 2700 से ज़्यादा ऐसी पार्टियाँ हैं जो रजिस्टर्ड तो हैं, लेकिन उन्हें मान्यता हासिल नहीं है। रजिस्टर्ड हैं, पर मान्यता नहीं है, रिकग्नाइज नहीं है। इन पार्टियों की बात करें तो नेशनल पार्टियों में Trinamool Congress, Bahujan Samaj party, Bharatiya Janata party, CPI, उसके बाद Congress party, NCP, national socialist party आदि आदि, इस तरह आठ पार्टियाँ हैं। यदि राज्य पार्टियों की बात करें तो जो मैंने चौवन पचपन पार्टियों का बताया है, निर्वाचन आयोग ने उन्हें मान्यता दी है, तो आप पाएँगे कि मूलतः कि लगभग लगभग हर राज्य में दो तीन पार्टियाँ औसतन राज्य पार्टियाँ हैं। छत्तीसगढ़ के संदर्भ में बात करें तो छत्तीसगढ़ में एक ही राज्य पार्टी है, छत्तीसगढ़ कांग्रेस। आज़ादी से पहले केवल दो ही क्षेत्रीय पार्टियाँ थीं। इसके मायने ये हैं कि क्षेत्रीय पार्टियों का इतिहास आज़ादी के पहले का है। यद्यपि चुनावों की शुरुआत उन्नीस सौ बावन से होती है, लेकिन दो पार्टियाँ जो पहले आ गई थीं उनमें एक है शिरोमणि अकाली दल पंजाब और जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस। ये दो पार्टियाँ स्वतंत्रता से पूर्व स्थापित हो गई थी, क्षेत्रीय पार्टियाँ। ये एक आपकी जानकारी के लिए, अहम जानकारी के लिए ये बात बताई जा रही है। इसके अलावा जाति, समुदाय, धर्म, भाषा आदि को लेकर पार्टियों का गठन होता चला गया और नई नई क्षेत्रीय पार्टियाँ शुमार होती गईं।
डीएमके और एआईडीएमके ऐसी दो पार्टियाँ रही पूर्व में जिन्होंने दो राज्यों में अपनी सरकार बनाई। और वर्तमान में आप एक ऐसी तीसरी पार्टी, तीसरी क्षेत्रीय पार्टी है जिसकी एक से ज़्यादा या दो राज्यों में जिसकी सरकार है। इन पार्टियों की यदि बात करें तो मैंने जैसे बताया आपको कि आठ पार्टियों को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया था और ये पार्टियाँ राष्ट्रीय दर्जे की पात्रता किस प्रकार रखती हैं, किन कारणों से रखती हैं, ये चुनाव आयोग के नियमावली के आधार पर तय होता है। कैसे मिलता है राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा, थोड़ा ये जानना भी हमारे लिए अहम है। तीन में से कोई सी भी एक शर्त पूरी करना होगा। तीन शर्तें आपको यहाँ दिख रही हैं, इनमें से कोई सी भी एक शर्त पूरी करने पर चुनाव आयोग द्वारा किसी दल को राष्ट्रीय दल का दर्जा दिया जाता है। वो तीन शर्तें, कोई भी दल, उनमें से पहली शर्त यह है, कोई भी दल जिसे चार राज्यों में राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा मिला हो, चार राज्यों में जिसे राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा मिला हो, उसे राष्ट्रीय पार्टी कहा जा सकता है। दूसरा, पार्टी तीन अलग-अलग राज्यों में मिलाकर लोकसभा की दो प्रतिशत सीट जीते, अर्थात 11 सीटें, 11 सीटें तीन अलग-अलग राज्यों से जीते। तीसरा, यदि कोई पार्टी चार लोकसभा सीट जीतती है और विधानसभा में चार राज्यों में छह प्रतिशत मतदान मिलता है, उसके पक्ष में आता है, तो यानी एक शर्त जो है वो केवल चार राज्यों से संबंधित है, दूसरी शर्त जो है वो लोकसभा से संबंधित है और तीसरी शर्त लोकसभा और चार राज्यों से संबंधित, बल्कि लोकसभा और चार राज्यों से संबंधित है। तो इनमें से कोई सी भी एक शर्त पूरी करने पर राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिलता है। तो हम देख सकते हैं कि इस तरह से यदि हम थोड़ा और इसका अध्ययन करें आप, तो आप पाएंगे कि कई पार्टियां, कई अन्य पार्टियां राष्ट्रीय दल बनने की पात्रता के निकट हैं।
तो गैर कांग्रेसवाद को हम कुछ इस रूप में भी देख सकते हैं। तो यदि इसकी पहली बात हो, विपक्षी दल जन विरोध की अगुवाई करते हैं। कांग्रेस की विरोधी पार्टियाँ महसूस करती हैं कि इनके वोट बढ़ जाने के कारण कांग्रेस हमेशा सत्तासीन रहती है और हम पराजित होते हैं, इसलिए एकीकरण की आवश्यकता महसूस की जाती है। अलग अलग विचारधारा अलग अलग कार्यक्रम इन सब पार्टियों के थे। तो एक तरीके से इनमें ध्रुवीकरण होता है, एकीकरण उसके बाद ध्रुवीकरण। अन्य राज्यों में सीटों के मामले में चुनावी तालमेल करते हैं। कुछ राज्यों में कांग्रेस विरोधी मोर्चा बनता है और सभी दल एकजुट हो जाते हैं। ये जो तीन बिंदु हैं, इसके परिणाम क्या होता है? परिणाम ये होता है कि एक रणनीति के तहत अब काम होता है और वह रणनीति है गैर कांग्रेसवाद। उसका नेतृत्व कौन कर रहे हैं? राम मनोहर लोहिया और उनके साथ उनके सहयोगी कर्पूरी ठाकुर आदि आदि। राम मनोहर लोहिया ये वही थे जिन्होंने इसे गैर कांग्रेसवाद कहा और उसके पक्ष में सैद्धांतिक तर्क देते हैं और कहते हैं कि कांग्रेस का शासन जो है वह अलोकतांत्रिक और गरीब लोगों के हितों के खिलाफ है। इसीलिए गैर कांग्रेसियों को एकजुट होना ज़रूरी है, साथ में आना ज़रूरी है, ताकि गरीबों के हक में लोकतंत्र को वापस लाया जाए। उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव को एक सरसरी नज़र से यदि हम देखें, जो चौथा आम चुनाव था, तो उसका कुछ जो फ्लो चार्ट बनता है वो इस प्रकार बनेगा कि नेहरू के बिना पहली बार कांग्रेस सामना करती है। दूसरा बिंदु, चुनाव परिणाम में राष्ट्रीय और प्रांतीय स्तर पर कांग्रेस को धक्का लगता है, दोनों स्तर पर, अर्थात उसकी सीटों की संख्या, उसके वोट मत की प्रतिशत की संख्या में भारी गिरावट। और तीसरा, इसी गिरावट को राजनीतिक भूकंप की संज्ञा दी जाती है। जहाँ तक चुनाव परिणाम की बात है, उसके तीन अहम बिंदु हैं। पहला, इंदिरा गांधी के मंत्रिमंडल के आधे मंत्री चुनाव हार गए। जैसे तैसे लोकसभा में, दूसरा बिंदु, जैसे तैसे लोकसभा में कांग्रेस बहुमत बनाती है, यद्यपि उसके प्रतिशत में भारी कमी है। और तीसरा बिंदु, सात राज्यों में से बहुमत नहीं मिलता है।
7 राज्यों में बहुमत नहीं मिलता है, दो अन्य में दल बदल के कारण कांग्रेस की सरकार ले दे के बन पाती है। तो ये जो नौ राज्य देश के हर भाग में आप देखेंगे, जो मैंने आपको बताया पूर्व में, पूरे देश में इसका जो फैलाव है, यानी गैर कांग्रेसवाद का फैलाव किसी एक क्षेत्र में नहीं था, वो क्षेत्रीय फैलाव नहीं था, वो विस्तारित था, फैला हुआ था। कुल मिलाकर ये जो चुनाव है इसमें बड़े कुछ अजीब अनुभव हुए, कुछ नई नई बातें सामने आई। पहली बात, मद्रास प्रांत में क्षेत्रीय पार्टी सत्ता में आती है, जिसे द्रविड़ मुनेत्र कज़गम कहते हैं, और ये जो सत्ता में आती है उसका मुख्य कारण है इसका हिंदी विरोध। ये बड़ी अजीब बात थी कि हिंदी विरोध को लेकर एक दल सत्ता हासिल करने में सफल हो गई। ये दूसरा बिंदु जो विचित्र है। तीसरा, यहाँ हिंदी को राजभाषा के रूप में केंद्र द्वारा अपने पर थोपे जाने का विरोध किए जा कर रहे थे लोग कि थोपा ना जाए, तो ये थोपने की प्रवृत्ति का विरोध द्रविड़ मुनेत्र कज़गम द्वारा सफलतापूर्वक किया गया और परिणाम सत्ता उनको मिलती है। चुनाव इतिहास में पहली घटना जब किसी गैर कांग्रेस दल को किसी राज्य में पूर्ण बहुमत मिलता है, ये वही तमिलनाडु के द्रविड़ मुनेत्र कज़गम के साथ होता है। गैर कांग्रेसी सरकार अपने बल पर पूर्ण बहुमत पाए। उसके विपरीत आठ अन्य राज्यों में गैर कांग्रेसी दलों की गठबंधन सरकार बनती है। और गठबंधन मैं बता चुका हूं, लोग कांग्रेस को सत्ता में बैठे हुए देखने के आदी थे, उनके लिए बड़ा विचित्र अनुभव हो गया। तो ये विचित्रताएं कुछ हम इस चुनाव में देखते हैं। एक आदतन, हमको आदत थी कि ये सब कांग्रेस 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 सभी जगह वही है। ये पहली बार हम कांग्रेस वालों को सत्ताहीन और अन्य लोगों को जो कांग्रेस के सामने बड़े छोटे दिखाई देते थे उन्हें सत्तासीन देखते हैं। ये विचित्रता इस चुनाव में पहली बार देखी गई, जिसके बाद में फिर हम आदी हो गए। तो अब इंदिरा के सामने दो चुनौतियां सत्ता में आने पर। पहली, सिंडिकेट से स्वतंत्र मुकाम बनाना।
सिंडिकेट से अलग होकर एक अलग होने से तात्पर्य ये नहीं कि उन्होंने मन बना लिया था कि उनको निकाल देना है मतलब उनकी पकड़ के बाहर रहकर स्वतंत्र रूप से निर्णय लेने की क्षमता पा लेना, ये पहली चुनौती थी। और दूसरी चुनौती कि उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में जो कांग्रेस जो ज़मीन हार गई थी, कांग्रेस के नीचे से जो ज़मीन खसक गई थी, जिससे उसका वर्चस्व, उसकी वर्चस्वता पर प्रश्न चिन्ह लग गया था, उसे वापस पाना, उस खोई प्रतिष्ठा को वापस पाना, ये उसकी दूसरी बहुत बड़ी चुनौती थी जो इंदिरा गांधी को अपने प्रारंभिक प्रधानमंत्रित्व काल में जिसका सामना करना पड़ा। राष्ट्रपति के चुनाव को लेकर जो ऊहापोह मची जिसका मैं, मैंने ज़िक्र किया है, उसे हम कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं कि सिंडिकेट और इंदिरा गांधी की गुटबाजी खुलकर सामने आती है। इंदिरा गांधी तत्कालीन उपराष्ट्रपति वी वी गिरी को आगे बढ़ाती हैं राष्ट्रपति पद के लिए। यद्यपि वे अस्वीकार करती हैं कि उन्होंने किसी तरीके से वी वी गिरी को आधिकारिक स्तर पर ऐसा कुछ कहा था। दूसरी ओर कांग्रेस अध्यक्ष आदेश जारी करते हैं पार्टी के सांसदों को कि नीलम संजीव रेड्डी को ही वोट डालें। तो आप सोच सकते हैं कि स्थिति कैसी विषम हो गई। सिंडिकेट और इंदिरा गांधी की गुटबाजी जब खुल के सामने आती है तो उसके दो पहलू होते हैं। पहला, इंदिरा गांधी की असहमति और दूसरा, सिंडिकेट द्वारा नीलम संजीव रेड्डी को उम्मीदवार बनाया जाना। और परिणाम क्या होता है और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि नीलम संजीव रेड्डी के साथ एक राजनीतिक अनबन था, पटरी नहीं बैठती थी, इसलिए एक इनका विरोध था। दूसरी ओर इंदिरा गांधी ने जो वीवी गिरी को एक तरीके से आगे बढ़ाया और कांग्रेस के अध्यक्ष ने जो आदेश जारी किया, ऐसी स्थिति में इंदिरा गांधी ने एक बड़ा नया पैंतरा खेला। उन्होंने अंतरात्मा की आवाज इस शब्द का उपयोग करते हुए वोट डालने की अपील की। राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा, राज्यसभा के सदस्य और विधानसभा के सदस्य ही मत कर सकते हैं, मतदान कर सकते हैं। तो जहाँ एक और कांग्रेस अध्यक्ष ने आदेश दिया, जिसे हम व्हिप कहते हैं, डब्ल्यू एच I P, सब सांसदों को अपने और अपने सब एम एल एस को यह आदेश दिया कि आप केवल नीलम संजीव रेड्डी को ही अपना मत देंगे। दूसरी ओर इंदिरा गांधी ने एक नया हाँ, एक नया नई बात कहते हुए अंतरात्मा की आवाज़ को सुनकर सांसद और विधानसभा सदस्य अपना मत डालें, ऐसा उन्होंने अनुरोध किया। अंतरात्मा की आवाज़ के नाम पर वोट डालने की अपील का परिणाम कि अब पार्टी टूटने की कगार पर, और टूट ही गई। कांग्रेस अध्यक्ष प्रधानमंत्री को अपनी पार्टी से निष्कासित कर देते हैं। दूसरा, निष्कासित प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी कहती है कि उन्हीं की पार्टी असली कांग्रेस है। एक और अध्यक्ष प्रधानमंत्री को निकाल रहा है पार्टी से, तो दूसरी ओर प्रधानमंत्री ये बयान देती हैं कि उनकी पार्टी ही असली पार्टी है। तो इसका मतलब ये हो गया कि दो टुकड़े साफ हो गए। उन दो टुकड़ों को हम कुछ इस प्रकार रखें, सिंडिकेट का खेमा और दूसरा इंदिरा गांधी का खेमा। जो सिंडिकेट का खेमा था वह कांग्रेस ओ कहलाया, कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशन या कांग्रेस संगठन या पुरानी कांग्रेस। और इंदिरा कांग्रेस का जो खेमा था वह कांग्रेस रिक्विजिशनिस्ट यानी कांग्रेस आर का इसे नाम दिया गया, कांग्रेस रिक्विजिशनिस्ट, कांग्रेस आर, बाद में उसे नई कांग्रेस कह दिया गया। तो पुरानी कांग्रेस बनाम नई कांग्रेस का संघर्ष एक तरीके से हम देखते हैं और फिर इनका विभाजन देखते हैं। जैसे जैसे मतदान का समय पास आते जाता है, जनता के सामने इंदिरा गांधी इस संघर्ष को, इस विभाजित होने की जो प्रक्रिया हो रही है उसका कारण बताते हुए स्पष्ट करती हैं कि ये जो टूट हो रही है विचारधाराओं की लड़ाई के रूप में है। दो अलग-अलग विचारधाराओं की लड़ाई का परिणाम है। और साथ ही उनका ये कहना रहता है कि समाजवादी बनाम पुरातन पंथी, जिसे मैंने परंपरावादी कहा पूर्व में, ये पुरातन श्रीमती इंदिरा गांधी ने समाजवादी बनाम पुरातन पंथी या गरीबों के हिमायती बनाम अमीरों के तरफदार के रूप में, अमीरों के तरफदार के बीच की लड़ाई के रूप में इसे जनता के सामने पेश किया। और ऐसा कहते हुए उन्होंने जनता की भावनाओं को, जनता की नब्ज को पकड़ लिया। तो जनता भी इंदिरा गांधी के पक्ष में सामने खड़ी हो गई।
इंदिरा गांधी की सफलता या उनकी पुनर्स्थापना के पीछे उनकी वो सोची समझी रणनीति थी जिसमें उन्होंने जनता के दिल को छू दिया। नई कांग्रेस का जो मुद्दा था वो एक ही था, उनका एजेंडा, उनका कार्यक्रम भी एक ही था, और वह था गरीबी हटाओ। साथ ही उसके खिलाफ ग्रैंड अलायंस के पास कोई न कार्यक्रम था और न कोई मुद्दा था। मुद्दा तो उनका केवल इंदिरा हटाओ था। इसके अलावा इंदिरा गांधी ने देश भर में एक सकारात्मक कार्यक्रम पेश किया और गरीबी हटाओ के नारे से इसे जोड़ के समाज के नीचे के तबके के लोगों का भारी समर्थन अर्जित किया। अपने कार्यक्रम को क्रियान्वित करके दिखाया और उसमें सार्वजनिक क्षेत्र की समृद्धि, भू स्वामित्व, शहरी संपदा क्षेत्र के परिसीमन की बात और अवसरों की असमानता की समाप्ति, प्रिवी पर्स की समाप्ति आदि आदि ऐसे कई कार्यक्रम जोड़े जिससे जनता दिनों दिन उनकी ओर खींचती चली गई। और इसी का परिणाम यह होता है कि अंततः पांचवें आम चुनाव में कांग्रेस इतने ज़्यादा बहुमत से वापस आती है जिसे हम पुनर्स्थापना के रूप में देख सकते हैं। तो इस प्रकार कांग्रेस प्रणाली की पुनर्स्थापना के घटनाक्रम को कुछ इस प्रकार संक्षिप्त में आप एक फ्लो चार्ट के रूप में देख लें कि इंदिरा गांधी ने जो किया वो पुरानी कांग्रेस को पुनर्जीवित करने का काम नहीं था। उन्होंने नई कांग्रेस बनाई। नई कांग्रेस के रूप में उन्होंने क्या किया? अपनी लोकप्रियता के बल पर सफलता पाई, एक सर्वोच्च नेता बना। नई कांग्रेस का नेतृत्व जो था वो एक सर्वोच्च नेता की लोकप्रियता पर आधारित था, इसमें कोई गुट नहीं था। साथ ही विभिन्न मतों को लेकर साथ चलने की जो प्रवृत्ति थी, प्रणाली थी, उसको उन्होंने समाप्त कर दिया। सभी को एक मत होना जरूरी था।
इंदिरा गांधी के हाथों ये नई पार्टी बनी थी, इसलिए लोगों ने इस पार्टी को हाथों हाथ लिया। और कांग्रेस प्रणाली की जो प्रवृत्ति बदल गई थी, जिसका मैं ज़िक्र किया हूँ, आगे करूँगा, ये प्रवृत्ति ने भी इस दल के पुनर्स्थापना में बहुत अहम भूमिका निभाई। अब रही बात पुरानी कांग्रेस की, विभिन्न मतों को साथ लेकर चलने की क्षमता अब नहीं थी, कोई संगठित ढांचा अब इनका नहीं रहा, और हर तनाव और संघर्ष को जो पचा लेने की क्षमता थी पुरानी कांग्रेस की, वो भी अब समाप्त प्राय हो चुकी थी। इसलिए कांग्रेस प्रणाली की पुनर्स्थापना के पीछे ये सब बिंदु बड़ी अहम भूमिका निभाते हैं।